Hello Everyone, Aaj की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Oflox Oz Syrup के बारे में, जो कि इस सिरप का इस्तेमाल बच्चों की दस्त की समस्याओं को दूर करने के लिए या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो उन सभी कंडीशनों में इसे इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Oflox Oz Syrup के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में यूज़ किया जाता है, क्या डोज है, क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Oflox Oz Syrup, जो कि सिप्ला कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन साठ से पैंसठ रुपए की प्राइस में तीस एम एल की पैकिंग में बहुत ही आसानी से आपके पास के मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल हो जाता है। Oflox Oz Syrup में आपको दो तरह के कॉम्बिनेशन मिलते हैं, जो कि ऑफ्लोक्सासिन और और नीडाजोल मिल जाता है। यह दोनों ही कॉम्बिनेशन काफ़ी कारगर होती हैं। यह बहुत ज़्यादा दस्त की समस्याओं को दूर करने के लिए इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा भी इसका और भी बहुत से कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं। तो जैसे कि ऑफ्लोक्सासिन, जो कि एक तरीके का second generation fluoroquinolone antibiotic class से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा गोनोरिया के पर्पज़ में इस्तेमाल करते हैं, पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिसीज़ में इस्तेमाल किया जाता है, कंजक्टिवाइटिस में इस्तेमाल करते हैं, ओटिक इन्फेक्शन में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा किसी भी प्रकार की बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो उन सभी को ख़त्म करने के लिए इसे इस्तेमाल किया जाता है। यह सिरप फॉर्म में है, जो कि यह बच्चों को दिया जाता है। जो टैबलेट फॉर्म में ऑफ्लोक्सासिन होता है उन्हें वेरियस ऑफ कंडीशनों में इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ जो ऑर्निडाजोल है, जो कि अगला कॉम्बिनेशन, यह एक तरीके का सिंथेटिक एंटी इफेक्टिव और एंटी प्रोटोजोअल एजेंट के क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा दस्त की समस्याओं को दूर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। एनारोबिक इन्फेक्शन होते हैं तो उन सभी पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा एम्बोइक डिसेंट्री की पर्पज़ होती हैं तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल किया जाता है। ट्राइकोमोनास के पर्पज़ में इसे इस्तेमाल किया जाता है। तो इन सभी कंडीशनों में ऑर्निडाजोल का यूज़ किया जाता है। इनके यह फायदे होते हैं। ओवरऑल बात करें, Oflox Oz Syrup का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा दस्त की समस्या को दूर करने के लिए और बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बात करें Oflox Oz Syrup का क्या डोज है, तो डोज डिपेंड करता है कि बच्चे की एज क्या है, हेल्थ की कंडीशन क्या है, किस पर्पज़ में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज कंफर्म होता है। यह एक साल से ऊपर के बच्चे को दिया जाता है। टू एम एल से लेकर के फाइव एम एल तक इसका डोज होता है, जो कि अलग अलग कंडीशनों और एज के हिसाब से इसका डोज कंफर्म होता है। तो इसका डोज का कंफर्मेशन डॉक्टर की रेख देख में ही करें। यह एक तरीके का शेड्यूल एच ड्रग्स है, जो कि डॉक्टर की रेख देख के बाद ही इस्तेमाल करना चाहिए। यह मेडिसिन अकेले नहीं दी जाती है, इससे जुड़ी और भी दवाइयों को साथ में चलाया जाता है। जो भी प्रॉब्लम होती है वह बहुत ही जल्दी क्योर करने में कारगर होता है। बात करें इस दवा का क्या साइड इफेक्ट हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, भूख न लगना, चेहरे पर सूजन होना, त्वचा में लाली बनाना, इस तरीके के साइड इफेक्ट हो सकते हैं। तो यही था Oflox Oz Syrup के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.